विलायती देवरानी। देख बेटा, इस लड़की की फोटो कितनी सुंदर है ना, मैंने इसे तेरे लिए पसंद किया है। नहीं नहीं देवर जी, आप इस लड़की की फोटो देखिए, ये बहुत ही सुंदर और सुशील है। आप दोनों की जोड़ी एकदम फिट जमेगी। अरे बहू तू चुप कर, जो लड़की मैंने जतिन के लिए पसंद करी है वो ज्यादा अच्छी है। देख तो जरा कितनी प्यारी है। नहीं मम्मी जी, मेरी पसंद की हुई लड़की भी बहुत अच्छी है।
एक मिनट एक मिनट, आप दोनों शांत हो जाइए। मैं आप दोनों को कुछ बताना चाहता हूँ।
हाँ हाँ बेटा बोल।
माँ, मैं एक लड़की को पसंद करता हूँ और मैं उसी से शादी करना चाहता हूँ। वो लड़की फॉरेनर है।
क्या कहा, फॉरेनर? क्या मतलब? माँ जी विलायती, वो लड़की विलायती है। क्या कहा, विलायती? ना बाबा ना, ऐसी बहू मैं तो ना लाऊं अपने घर में। मुझे सब अच्छे से पता है कि विलायती बहुएं कैसी होती हैं। इन्हें ना तो घर का कोई काम आता है और ना ही यह हमारे रिवाजों को समझती है। माँ जी आप बिल्कुल सही कहती हो। देवर जी, आपको फॉरेनर की जगह कोई इंडियन लड़की पसंद नहीं आई क्या?
माँ, मैरी ऐसी नहीं है, वो बहुत ही अच्छी लड़की है। वो हमारे इंडियन ट्रेडिशन को बहुत अच्छे से समझती है।
नहीं बेटा, मैं तेरी शादी उससे नहीं करवा सकती।
माँ, मैं शादी करूँगा तो सिर्फ मैरी से, वरना मैं किसी से शादी नहीं करूँगा।
इतना कहकर जतिन वहां से चला जाता है। जतिन तो जिद पर ही अड़ जाता है कि उसे सिर्फ मैरी से ही शादी करनी है। तब सुमन हार कर उसकी शादी मैरी से करवा देती है।
जतिन, मैं बहुत ज़्यादा नर्वस हो रही हूँ। क्या आपके घर में सब मुझे एक्सेप्ट करेंगे?
हाँ हाँ मैरी, तुम ज़्यादा टेंशन ना लो। मेरे घर वाले बहुत अच्छे हैं, वो तुम्हारा बहुत अच्छे से ध्यान रखेंगे।
सासू मॉम जी, गुड मॉर्निंग।
ये लो, जिस बात का डर था वही हुआ।
क्या हुआ सासू मॉम जी?
अरे बहू, हमारे यहाँ गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग नहीं चलता। यहाँ पर सास के पैर छूने होते हैं।
ओके ओके सासू मॉम जी, नो प्रॉब्लम।
उसके बाद मैरी सुमन के पैर छूती है। ठीक है ठीक है, अब जाकर मेरे लिए जल्दी से चाय बना कर ला।
मॉम जी, चाय का मतलब?
अरे मतलब टी, मेरे लिए भी एक कप बना देना। उसके बाद मैरी सबके लिए चाय बना कर लाती है। अरे ये क्या, इतनी काली चाय क्यों बना दी? दूध तो इसमें नजर ही नहीं आ रहा।
मॉम जी, ये ब्लैक टी है, ये विदाउट मिल्क बनती है।
हमारे यहाँ मिल्क वाली टी ही पीते हैं, ये तुम्हारे विलायती कानून यहाँ नहीं चलेंगे। हे भगवान, ये कैसी बहू मिली है मुझे। मैंने पहले ही कहा था विलायती बहू हमारे घर के रीति रिवाज क्या समझेगी, पर कोई मेरी बात माने तब ना।
वही तो मम्मी जी, मेरी पसंद की लड़की से शादी की होती तो हमें ये दिन देखना ना पड़ता।
अरे भाग्यवान, तुम खामखा नाराज हो रही हो। छोटी बहू भी धीरे धीरे सब काम सीख जाएगी, जैसे हमारी बड़ी बहू ने सीख लिया है ना बहू? पर पापा जी, मुझे चाय अच्छे से बनानी आती थी। उसके बाद पलक मैरी से ही घर का सारा काम करवाती है। मैरी, अभी तुम जल्दी से घर की साफ सफाई कर लो, उसके बाद तुम्हें कपड़े भी धोने हैं।
ओके सिस्टर जी, मैं अभी करती हूँ।
अरे ओ बहू, तेरे हाथों में क्या मेहंदी लगी है? जल्दी जल्दी हाथ नहीं चला सकती? अभी तो घर का सारा काम पड़ा है।
यस सासू मॉम जी, मेहंदी तो लगी है, ये देखिए कितनी ब्यूटीफुल है ना।
हे भगवान।
Now what सासू मॉम जी?
अरे कुछ नहीं मैरी, ये बस एक कहावत है।
कहावत? व्हाट कहावत सिस्टर जी?
अब, अ, कुछ ही नहीं, तुम अपना काम करो जाओ। उसके बाद मैरी कपड़े धोने के लिए वॉशिंग मशीन में कपड़े डालती है। तभी वहां पर पलक आ जाती है। मैरी, तुम वॉशिंग मशीन यूज नहीं कर सकती।
बट why sister जी? पर मैं सारे कपड़े कैसे वॉश करूंगी?
तुम्हें हाथ से कपड़े धोने होंगे, नहीं तो वॉशिंग मशीन में सारे कपड़े खराब हो जाएंगे।
पर वॉशिंग मशीन तो कपड़े धोने के लिए होती है सिस्टर जी।
नहीं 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 नहीं, हमारे यहाँ ऐसा नहीं चलता। यहाँ हमें हाथ से ही कपड़े धोने पड़ते हैं।
ओके सिस्टर जी, मैं अभी सारे कपड़े हाथ से वॉश करती हूँ।
उसके बाद रात हो जाती है और मैरी सभी के लिए खाना बनाती है। बहू, ये कैसा खाना बनाया है तूने? ना तो इसमें कोई नमक मिर्च है, ना ही कोई मसाले। सही कहा मम्मी जी आपने, हमारे तो मुंह का सारा स्वाद खराब कर दिया इसने।
I am sorry, very sorry सासू मॉम जी, बट मुझे ऐसा ही खाना बनाना आता है। हमारे कंट्री में सब लोग ऐसा खाना खाते हैं।
अरे मेरी तो किस्मत ही फूटी है जो ऐसी बहू पल्ले पड़ गई। इसके राज में तो ढंग से खाना भी नसीब नहीं हो रहा।
मम्मी, भाभी, आप दोनों मैरी से इस तरह बात क्यों कर रहे हो? वो अभी इस घर में नई है, धीरे धीरे वो घर के सारे काम सीख जाएगी। आप दोनों उसे प्यार से समझाइए ना।
अरे वाह बेटा, इसका मतलब हम दोनों तेरी बीवी को परेशान कर रहे हैं। हाँ, बस यही दिन देखना बाकी था कि अब तू भी अपनी बीवी की साइड लेकर मुझे दोषी ठहरा रहा है।
अरे तुम सारी बातों का गलत मतलब क्यों निकाल लेती हो भाग्यवान? जतिन ने कुछ गलत थोड़ी ना कहा है तुमसे।
अजी आप तो चुप ही रहिए बस। इस विलायती बहू के चक्कर में हर कोई अब मेरे ही घर में मुझे ही गलत ठहरा रहा है। मुझे नहीं खाना कोई खाना वाना। इतना कहकर सुमन गुस्से में वहां से चली जाती है। वाह देवर जी, बहुत अच्छा किया आपने, अब तो खुश है ना आप? रुकिए मम्मी जी, मैं भी आ रही हूँ।
बेटा कोई बात नहीं, तू ज़्यादा चिंता मत कर, मैं तेरी माँ से बात करके उसे समझाने की कोशिश करूँगा।
ठीक है पापा, पर मुझे नहीं लगता कि मम्मी मानेंगी।
सुमन की पड़ोसन सविता उनसे मिलने आती है।
सुमन बहन, कैसी हो तुम?
अरे बस ठीक ही हूँ। तब मैरी वहाँ पर उनके लिए चाय लेकर आती है और सविता के पैर छूती है।
अरे वाह सुमन, तेरी छोटी बहू तो कितनी संस्कारी है। मैंने सुना था कि ये विलायती है, लेकिन इसके अंदर संस्कार तो कूट कूट कर भरे हैं। तुम तो बड़ी किस्मत वाली हो जो तुम्हें इतनी सुंदर और संस्कारी विलायती बहू मिली है।
<laughs> हाँ सही कहा तुमने। <laughs> वो तो है आंटी जी, पर अभी मैरी को घर के काम भी अच्छे से नहीं आता, क्या बताएं अब।
अरे कोई बात नहीं बहू, ये भी तेरी तरह घर का सारा काम सीख जाएगी। अभी ये नई है, धीरे धीरे सब आ जाएगा।
हम्म जी आंटी जी।
अच्छा अब चलती हूँ मैं।
थोड़ी देर बाद पलक अपने फेस पर मुल्तानी मिट्टी का फेस पैक लगाकर लेटी हुई थी, तब मैरी उसके पास आती है।
सिस्टर जी, आपने अपने फेस पर ये क्या लगाया है?
ये नेचुरल फेस पैक है, इससे हमारी स्किन बहुत अच्छी हो जाती है।
आ गुड गुड सिस्टर जी, फिर तो मुझे भी ये फेस पैक लगाना है।
ठीक है, मैं अभी तुम्हारे लिए बनाकर लाती हूँ। उसके बाद पलक किचन में जाती है। <laughs> यही अच्छा मौका है, अब मैं इसे सबक सिखाती हूँ। बहुत तारीफ कर रही थी ना आंटी जी इसकी, अब इसे पता चलेगा। पलक मैरी के फेस पैक में खुजली वाला पाउडर मिक्स कर देती है। ये लो मैरी, तुम्हारा फेस पैक, इसे लगा लो।
ओके सिस्टर जी।
उसके बाद मैरी फेस पैक लगा लेती है।
सिस्टर जी, मुझे फेस पर बहुत ईचिंग हो रही है।
अरे कुछ नहीं मैरी, वो थोड़ी देर में अपने आप ठीक हो जाएगा। <laughs> अब मजा आएगा। जब मैरी अपना फेस वॉश करती है तो उसका पूरा फेस बहुत ज़्यादा रेड हो जाता है।
अरे मैरी, ये तुम्हारे फेस पर क्या हुआ?
सिस्टर जी ने मुझे नेचुरल फेस पैक दिया था तो मुझे बहुत ज़्यादा ईचिंग हुई, उसकी वजह से ये हुआ। शायद मुझे एलर्जिक रिएक्शन हो गया है।
क्या कहा? पर उससे तो ऐसा नहीं होना चाहिए था। मैं अभी देख कर आता हूँ।
उसके बाद जतिन जब किचन में जाकर वो फेस पैक देखता है तब उसे साइड में वो खुजली वाला पाउडर भी दिख जाता है, जिसे देखकर वो सब कुछ समझ जाता है।
भाभी, ये सब क्या है?
अब मैं कुछ समझी नहीं देवर जी।
आपने ये सब जानबूझकर किया है ना? आपने जानबूझकर मैरी के फेस पैक में ये पाउडर मिलाया था। आखिर आपने ऐसा क्यों किया?
नहीं देवर जी, ये सच नहीं है, मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया।
भाभी झूठ मत बोलिए, मुझे सब पता है। बस बहुत हो गया, अब इस घर में मैं एक मिनट भी नहीं रुकने वाला।
अरे बेटा तू ये कैसी बात कर रहा है, आखिर बात क्या है?
मम्मी मैं सब अच्छे से जानता हूँ, आप लोग मैरी को पसंद नहीं करते, इसीलिए आप सब उसके साथ इतना ज़्यादा बुरा व्यवहार करते हैं। चलो मैरी, तुम अपना सामान पैक कर लो, हम अभी यहाँ से चले जाएंगे।
नो नो, हम कभी भी नहीं जाएंगे जतिन जी। हम इस तरह सासू माम जी और सिस्टर जी को छोड़कर नहीं जा सकती। मैं यहाँ पर सबको बहुत पसंद करती हूँ।
लेकिन ये लोग तुम्हें पसंद नहीं करते। तुम्हें ये सब बर्दाश्त करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तुम जब से इस घर में आई हो तब से ये दोनों तुमसे घर का सारा काम करवाती हैं और भाभी खुद कोई काम नहीं करती। साथ ही वो हमेशा तुम्हारे साथ इतना गलत व्यवहार करती है। ऊपर से उन्होंने जानबूझकर तुम्हारे फेस पैक में ये पाउडर मिलाया जिसकी वजह से तुम्हें एलर्जिक रिएक्शन हो गया। अब हम यहाँ एक मिनट भी नहीं रुकेंगे।
अरे बेटा ऐसा मत बोल, तू इस तरह हमें छोड़कर मत जा। हाँ देवर जी, आप ऐसा मत कीजिए।
नहीं मम्मी, बस बहुत हो गया।
नो जतिन जी, हम ये घर छोड़कर कहीं नहीं जाएंगे। इन सब में सासू माम जी और सिस्टर जी की कोई गलती नहीं, बल्कि मुझे घर का काम करना आता नहीं, इसलिए वो मुझे समझाते हैं।
बट मैरी।
नहीं जतिन जी, मैंने कहा ना, हम ये घर छोड़कर कहीं नहीं जाएंगे। हम सासू माम जी के साथ ही रहेंगे।
मैरी की ये बातें सुनकर सुमन और पलक अपने किए पर शर्मिंदा होती हैं। बेटा हमें माफ कर दे, हमने हमेशा तेरे साथ कितना गलत किया, लेकिन उसके बाद भी तूने कभी पलट कर हमें जवाब नहीं दिया। हाँ मैरी, मुझे भी माफ़ कर दो, मैंने भी तुम्हारे साथ बहुत गलत किया है।
It's okay सासू माम जी एंड सिस्टर जी, मैंने आप दोनों को माफ़ कर दिया।
उस दिन के बाद से सुमन और पलक मैरी को कभी भी परेशान नहीं करते और उसे अपना लेते हैं।
माँ के दिल को कोई और नहीं बल्कि एक बेटी ही अच्छी तरह से समझ पाती है। लेकिन क्या हो जब किसी की बेटी ही ना हो।
दो बेटे और ऊपर से इनका इतना कड़क स्वभाव, न जाने कब मुझे भी सुकून मिलेगा।
लो फिर शुरू हो गई तुम। सारा दिन बस घर का चार काम करके फ्री हो जाती हो। सुन लो, कान खोल कर बोल रहा हूं, तुम या तो घर अच्छे से देख लो या फिर बता दो, क्योंकि पैसे कमाने का सहूर तो रहा नहीं तुम्हें। कमाओ पत्नी के भरोसे लोग कहां से कहां पहुंच जाते हैं।
तभी पड़ोसन चाची आती है।
अरे क्या हाल है राधा? सच कहूँ तो तेरी हालत देखी नहीं जाती। जीवन भर सास ससुर की सेवा और उन लोगों के जाने के बाद अब ये दो जवान बेटे और खूंसट पति को देख रही हो।
<laughs> क्या चाची मजाक करती रहती हो? अरे खाना बनाने और खाना खाने के सिवाय करती ही क्या है ये?
क्यों? तेरी सास से भी बुरे ताने बेचारी कितना सहती है। ऊपर से तू जो सारा दिन इसे पैसे ना कमाने की बातें सुनाता रहता है, तेरे बच्चों पर भी कोई असर नहीं होता। मैं तो इस बात से हैरान हूँ।
कैसी बात कर रही है चाची? ये जो है ना बड़े आराम से रहती है। ये थोड़ी सी स्मार्ट होती ना तो आज हम कहाँ से कहाँ होते।
अच्छा ये बताओ कि कैसी होती मैं, किसके जैसी बनती, बताइए ना। कैसी बातें करते रहते हैं।
अरे तुम तो एक शब्द मत बोलो। मेरे बड़े भाई की बीवी यानी मेरी भाभी कितना कमाती है। वो लोग तो तेरे साथ रहना ही नहीं चाहते हैं। अरे मेरे छोटे भाई की बीवी, उसे देखो कितनी ऊंची पोस्ट पर है, कितना अच्छा मकान ले लिया। और एक मैं अभी तक वही पापा के मकान में रहता हूँ, जिसका कब बंटवारा हो जाए कुछ नहीं पता। अरे पता भी नहीं कि माँ बाबूजी क्या वसीयत बना गए हैं।
देख राजेश, तेरी बड़ी भाभी ने भी कमाना तब शुरू किया जब राधा आ गई। शादी के दूसरे दिन से तो इसके सर पूरी जिम्मेदारी थी, किसी ने नहीं देखी। बूढ़े सास ससुर की सेवा, जेठ देवर सबके लिए खाना पीना, कौन था इसके साथ?
देखे चाची, उसकी कमी को ना उसकी महानता ना ही बताओ। इससे अच्छा तो नौकरानी ले आता।
ये बोलकर राजेश तो चला जाता है, लेकिन राधा उसे समझ में ही नहीं आता कि वो क्या करे। रो रो कर बुरा हाल कर लेती है।
अरे रो ना, तेरे रोने के दिन गए। तेरे बड़े बेटे आदित्य के लिए लड़की ढूंढ कर लाई हूँ, खूब अच्छी लड़की है।
तभी आदित्य आ जाता है।
अच्छा चाची ठीक है, पर ये तो बताओ कि कमाती कितना है? ये तो नहीं ना कि माँ की तरह निठल्ली है। हाँ? <laughs> माँ चल जल्दी से खाना लगा, भूख लग रही है।
राधा बेटी की बात सुनकर परेशान हो जाती है, लेकिन करे क्या, बेटा सही तो बोल रहा है। अरे निठल्ली ही तो है।
वाह, जो निठल्ली है ना, बस एक दिन बैठ जाए फिर समझ में आएगा। बेटा कमाती है बहुत अच्छा, मुझे तो लगता है शायद तुझसे भी अच्छा।
खैर, दोनों पक्षों की बात होती है, मामला जम जाता है और घर पर आ जाती है मीरा। अरे सासू माँ कहाँ गई, सुबह सुबह दिखाई नहीं दे रही हैं।
अरे कर रही होगी कुछ घर के लिए, कौन सा देश की अर्थव्यवस्था संभाल रही है।
मीरा को बेटे के मुंह से माँ के लिए ऐसी बात सुनकर गुस्सा आ जाता है, लेकिन नई नई बहू क्या बोलती, वो सोच ही रही होती है कि सास आ जाती है। ले बहू चाय पी ले, ऑफिस में तू क्या ले जाएगी बता दे, मैं बना दूंगी। अरे कैसी बात करिए माँ जी, आप क्यों बनाएंगी? अरे आपको खाने में क्या पसंद है बताइए, मैं बना दूंगी।
अरे नहीं नहीं, तुम थक जाओगी, आदत है इनकी, वैसे भी करती ही क्या है, और ये नहीं करेगी तो कौन करेगा, तुम नौकरी वाली हो।
हूँ तो तो क्या घर का काम नहीं कर सकती? बिल्कुल कर सकती हूँ। चलिए माँ जी। अब ये क्या, जो सास अकेले सारा दिन सबका सुनकर खट रही होती है, उसका हाथ बटाने उसकी बहू आ जाती है। फिर एक रोज,
देखो मैं देख रहा हूँ, तुम दिन पर दिन मुटाती जा रही हो, ना कोई काम ना कोई धाम। अरे कैसे करूंगा मैं मैनेज अकेला? कैसे मैंने घर चलाया है मैं ही जानता हूँ। बेटे के कमाने के बाद भी मुझे कमाना पड़ रहा है। कहीं कल को इस घर का सारा हिस्सा माँ पापा बड़े और छोटे भाई के नाम ही ना कर गए हो। तुम जैसे डफर को देखकर तो यही किया होगा।
बहू ससुर की बात सुन लेती है कि कैसे वो सास पर चिल्ला रहे होते हैं, उसे बहुत बुरा लगता है। तो वहीं सास भी देख लेती है कि बहू की निगाहें उसे ही देख रही है। आज पहली बार किसी बाहर वाले के सामने बेइज्जती सास बर्दाश्त नहीं कर पाती। वो कमरे में जाकर बैठ जाती है और शांत हो जाती है। बहू जब सास के पास जाती है तो सास खुद को संभाल नहीं पाती और जोर जोर से रोने लगती है।
<laughs> मेरे साथ पिछले तीस साल से हो रहा है बहू, मुझे तो इसकी आदत हो गई है।
लेकिन माँ जी, आप कोई काम क्यों नहीं करती? जब पापा और बच्चे सभी चाहते थे तो।
कैसे करती बेटा, शादी के बाद बुजुर्ग और बीमार सास ससुर की जिम्मेदारी देकर जिठानी तो निकल गई। कुछ वक्त बाद ही दोनों बच्चे हो गए। अब घर देखूं या फिर नौकरी।
ठीक है माँ जी, लेकिन अब मैं आ गई हूँ ना, बोलिए अब क्या करना चाहती हैं? सास को पहली बार किसी का साथ मिलता है तो वो खुश हो जाती है।
मैं मैं कुछ नहीं, वैसे किसी ने मुझसे ये पूछा नहीं। मैं
माँ जी, अब मैं आपके साथ हूँ। पिताजी ऐसे ही हमेशा आपकी बेइज्जती नहीं कर सकते। अगले रोज बहू की छुट्टी होती है। दोनों सास बहू बैठकर चाय पीती हैं, फिर निकल जाती है कहीं दूर।
बहू पता है मैं सिलाई का काम बहुत अच्छा कर लेती हूँ। कुछ दिनों तक इन सबके कपड़े मैं खुद ही सिलती थी। कहती थी बाजार से लेकर आई हूँ। <laughs> घर का काम काज खुद करके पैसे भी बचाए हैं।
अरे वाह माँ जी, क्या बात है, ये तो बहुत अच्छा है। तो चलिए आपके ही बचाए पैसे से आपके लिए कोई काम खुला जाए। सास बहू घर के पास ही एक दुकान खरीद लेती हैं। कुछ सास के पैसे, कुछ बहू के। उसे तैयार करके सास के हाथ में चाबी रखकर बहू कहती है, ये लीजिए माँ जी, आपका खुद का काम करिए। और हाँ, मेरे कपड़े भी अब आपके बुटीक से ही आएंगे। अब तो सास काफी बिजी हो जाती है। एक दिन,
ये क्या है राधा, मैं देख रहा हूँ कि तुम्हें घर की कोई चिंता ही नहीं है, ना वक्त पर खाना ना चिंता घर की।
वो मैं बुटीक में।
हाँ हाँ पता है, बुढ़ापे में काम शुरू करके न जाने कौन से बड़ी बिजनेस वुमन बनने की कोशिश कर रही है।
ससुर सास की बेइज्जती किए जा रहा था, तभी बहू आ जाती है। पापा जी माफ करिएगा, लेकिन माँ को कुछ बोलने से पहले ये देखिए, ये ताऊ जी ने भेजा है। कहा है उनको और चाचा को इस पे कोई दिक्कत नहीं है। ससुर कागज खोलते हैं जो प्रॉपर्टी का होता है और उसमें ससुर के पिता की चिट्ठी लिखी होती है। ससुर चिट्ठी पढ़कर राधा को गले लगा लेता है।
अब
क्या, क्या लिखा है चिट्ठी में? यही माँ जी कि उनकी मझली बहू के नाम वो अपनी पूरी प्रॉपर्टी कर रहे हैं, क्योंकि जब सबने साथ छोड़ा तो माँ ने उनका साथ दिया।
हाँ पापा, आज माँ की एक बार की कमाई ने हम सबको वो दे दिया जिसके लिए हमें सारा जीवन लगाना पड़ता। हमारा अपना मकान जो कि करोड़ों का है, आज के समय में तो हम इसे लेने की सोच भी नहीं सकते।
सास बहू को गले लगा लेती है।
आज जो सम्मान तूने दिलाया है ना बेटा, उसकी बात तो तय है कि माँ को बिटिया ही समझ सकती है, चाहे वो बेटी के रूप में हो या बहू के रूप में।